अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to Paru Ki Duniya. कैसे हैं आप लोग सब लोग? चलो मैं आज आप लोगों को फ्रूट चाट बताती हूँ किस किस तरीके से बहुत ही super and tasty fruit chaat बनाना बताती हूँ मैं आपको इंशाल्लाह। ये देखिए मैंने कुछ फ्रूट्स ली हूँ, आपके मनपसंद जो फ्रूट्स आपको लेना है आप लोग ले सकते हैं। मैंने इसमें तीन एप्पल ली हूँ और थ्री बनानाज ली हूँ, कुछ ग्रेप्स ली हूँ, ग्रीन ग्रेप्स ली हूँ और रेड ग्रेप्स ली हूँ। इसके अलावा और मैंने पीच ली हूँ यहाँ पर। आपको जो भी आपको फ्रूट्स पसंद है, आपके बच्चों को जो फ्रूट्स पसंद है आप उसको ले सकते हैं। ये कुछ ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं हम लोग, जैसे मैंने बनाना डाली हूँ, एप्रिकॉट डाली हूँ और ये वॉलनट डाली हूँ इसमें। तो आपको जो अच्छा लगता है ड्राई फ्रूट्स में, डेट्स डाल सकते हैं आप, किशमिश वगैरह डाल सकते हैं, मुनक्का डाल सकते हैं। जो भी आपको ड्राई फ्रूट्स अगर आपके बच्चे खाते हैं, आपको पसंद है। देखिए ये बहुत ही हेल्थी है डिश, ये Healthy fruit chaat है जिसमें हम लोगों को सब कुछ मिल जाएगा इसमें। ठीक है, ये सारे फ्रूट्स को आपको कट करना है, छोटे छोटे जैसे आपको चाहिए, छोटे बड़े जैसे आपको चाहिए उस तरीके से कट करना है। ड्राई फ्रूट्स भी कट करना है और कुछ फ्रूट्स जो है मैंने गार्निशिंग के लिए रख दी हूँ। ओके, ये सारे फ्रूट्स को आप कट करेंगे। चॉप करने के बाद अब एक बात ध्यान में रख लीजिए कि इसको अगर आपको रखना है स्टोर करके, समझो आपको दो घंटे तीन घंटे के बाद आपको फ्रूट चाट बनाना है, तो इस पर आप नमक नहीं डालेंगे, इस पर सिर्फ आप हनी डालकर इसको थोड़ी देर के लिए घंटा दो घंटा भी अगर आप छोड़ देते हैं तो इसमें से कलर चेंज नहीं होगा इंशाल्लाह। अभी आपको इसमें क्या डालना है, अभी आपको इसको ज़रूरत जो रहेगी, आपको फ्रू चाट मसाला ज़रूरत रहेगी, पेपर रहेगी, नमक रहेगा और दही रहेगा एंड हनी रहेगा, ये पांच चीज़ें रहेंगी। ये देखिए अभी हम लोग सबसे पहले जो हम लोग इसमें ये फ्रूट चाट को कट करने के बाद हम लोग इसमें दही डालेंगे और ये छोटे-छोटे जो चीज़ें मैंने आप लोगों को बताई हूँ ये सारे डालेंगे। ओके, आप देख सकते हैं ये फ्रूट्स कट किया हुआ है और अभी हम लोग इसको इसमें डालते हैं। हम लोग सबसे पहला हनी डालेंगे इसमें। ओके, एक फुल स्पून ऑफ हनी है ये, मैंने मेरा क्वांटिटी आप देख लीजिए, मेरा क्वांटिटी ज़्यादा है। मैं इसमें शुगर बहुत ही यानी नहीं के बराबर ऐड कर रही हूँ, इसमें शुगर ही नहीं है। मैं सारा जो भी बना रही हूँ ये हनी से ही बना रही हूँ। ओके, अगर आपको शुगर चाहिए तो आप वन स्पून शुगर ऐड कर सकते हैं अगर आपके घर, क्योंकि ऑलमोस्ट ये जो फ्रूट्स है, फ्रूट्स में स्वीटनेस वो नेचुरल स्वीट है उसमें, तो हम लोगों को एक्स्ट्रा स्वीट डालना ज़रूरी नहीं है, क्योंकि शुगर डालने से फिर वो जो स्वीट हेल्थी स्वीट है वो हेल्थी स्वीट नहीं रहेगा। तो इसके लिए मैं ओनली हनी ऐड करती हूँ इसमें। हनी ऐड करें एक वो फुल स्पून, बड़ा जो स्पून हम लोग जो खाने के लिए इस्तेमाल करते हैं वो बड़ा स्पून मैंने हनी डाल दी हूँ इसमें। ओके, अभी आपको इसको थोड़ा सा हिला कर लेना है। उस उसके बाद फाइव स्पून्स ऑफ योगर्ट डालना है, कर्ड डालना है आपको। जो दही रहेगा हमारे पास जिसमें पानी नहीं है, उसमें पाँच स्पून आप दही डालेंगे। देखिए मैंने पाँच स्पून इसके लिए डाली हूँ क्योंकि मेरे घर पे दही बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं माशाल्लाह से। अगर आपको कम दही चाहिए तो आप दो या तीन स्पून डाल के भी काफ़ी कर सकते हैं, ओके। इसमें हाफ़ स्पून आपको नमक जाएगा और वन स्पून chaat masala powder जाएगा, ठीक है। वन स्पून जो हम लोग टी स्पून जो है, वन टीस्पून chaat masala और साथ ही साथ वन टीस्पून ब्लैक पेपर जाएगा, क्योंकि थोड़ा सा स्पाइसी भी चाहिए रहेगा हम लोगों को। स्वीटनेस भी आ गया है इसमें, थोड़ा खट्टा मीठा भी आ गया है और अभी थोड़ा सा स्पाइसीनेस भी चाहिए। तो ये इसको इस तरीके से हम लोग कम्प्लीटली मिक्स कर लेंगे। देखिए मिक्स करने के बाद अगर आप उसको ज़्यादा देर तक रखते हैं तो वो अपना शायद पानी छोड़ सकता है। तो इससे बेहतर है जब बनाएं तो सर्व करने के टाइम पे फ़ौरन आप उसको जिसको सर्व करना है सर्व कर सकते हैं और उसको आप अपने मनपसंद से कोई भी फ्रूट या ड्राई फ्रूट से आप गार्निश कर सकते हैं। ये आ, ये चा फ्रूट चाट जो है इसमें विदाउट शुगर है, आप खाइए, ये बहुत ही Healthy fruit chaat है। जिसके बच्चे फ्रूट्स नहीं खाते हैं आप ये ज़रूर बना कर दीजिए। मैं यकीनन आपको बोलती हूँ कि आपके बच्चे इतने शौक़ से खाएंगे, आप यकीन कीजिए। इसी तरीके से मेरे वीडियोस को देखते रहिए, दुआओं में याद रखिए, अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।